तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस को देव उठनी एकादशी है, जिसके बाद हिंदू धर्म में विवाह के कार्य शुरू हो जाएंगे। तो आज हम आपको बताएंगे कि वर्ष दो हज़ार तेईस और चौबीस में शुभ मुहूर्त किन राशियों के लिए शुभ मुहूर्त और शुभ समय रहेगा। हम बात करेंगे पहले वधू से। देव उठनी एकादशी नवंबर दो हज़ार तेईस, इसके बाद गुरु जो रहेगा वो अपनी मेष राशि में रहेगा अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक। तो मिथुन राशि वाली लड़कियां, सिंह राशि वाली लड़कियां, तुला राशि, धनु राशि और मीन राशि, इन राशि वालों की लड़कियों के लिए विवाह करना श्रेष्ठ है, वे विवाह कर सकते हैं। कर्क राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ राशि और मेष राशि, इन राशि वालों की जो लड़कियां हैं उनके लिए विवाह का समय श्रेष्ठ नहीं है, लेकिन वह पूजन पाठ इत्यादि कर्म से भी विवाह कर सकते हैं। तो आने वाली समस्याओं का समाधान अभी हो जाएगा। अब हम उन राशियों की बात करेंगे जिनके लिए किसी भी परिस्थिति में विवाह करना अच्छा नहीं है। वो राशियां हैं वृषभ, कन्या और मकर। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, वृषभ राशि, कन्या राशि और मकर राशि, इन तीन राशियों की लड़कियों के लिए अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक विवाह करना नेस्ट है, खराब है। अगर वो विवाह करते हैं तो शत प्रतिशत आपको आपके दाम्पत्य जीवन में बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे वर पक्ष की। लड़के का गुरु बल, सूर्य बल देखा जाता है। जिस तरीके लड़की का गुरु बल देखा जाता है उस तरीके से लड़के का सूर्य बल देखा जाता है। सूर्य जो अपनी एक महीने तक एक राशि में रहता है, एक महीने के बाद वो अपनी राशि को परिवर्तन करता है। तो हम नवंबर सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस से सूर्य जो है वृश्चिक राशि में है। वृश्चिक राशि के बाद वह कुंभ में, धनु में, मकर में, कुंभ में, मीन में, मेष में, इस तरीके से वो अपनी क्रमबद्ध राशियां हर एक महीने में अट्ठाईस से तीस दिनों में वो राशि परिवर्तन करता रहता है। तो यहाँ पर आपको जो है यह देखना पड़ेगा कि आपकी राशि किस, आपका विवाह किस महीने में हो रहा है और उस महीने में सूर्य किस राशि में है। सत्रह नवंबर से लेके सोलह दिसंबर तक के बीच में विवाह कर रहे हैं, तो इसके लिए आपका जो सूर्य लड़कों के लिए वो किस राशि में रहेगा उसकी हम बात करते हैं। किसके लिए श्रेष्ठ है, किसके लिए पूजन पाठ से कर सकते हो और किसी के लिए खराब रहेगा। तो वृश्चिक राशि वाले सूर्य वृश्चिक राशि में है, इसके लिए जो श्रेष्ठ वर है वह रहेंगे मिथुन, कन्या, मकर और कुंभ। इन राशि वालों के लिए यह समय विवाह करना श्रेष्ठ है। इसके बाद जो पूजन पाठ से कर सकते हैं वह रहेगा वृषभ, कर्क, तुला, वृश्चिक, मीन। और जिनके लिए सबसे ज़्यादा समय खराब रहेगा वह है मेष, सिंह और धनु। इन तीन राशि वालों के लिए यह समय काफ़ी खराब है। आपको सत्रह दिसंबर तक ये विवाह नहीं करना चाहिए।